जैसे जैसे गर्मी बढ़नी शुरू ही है वैसे वैसे दुकानदारों का व्यपार भी मंदा होने लगा है कई दिनों से चल रही लू का असर अब बाजारों में साफ दिखाई देने लगा है बता दे कि अंबाला शहर में दिन का तापमान 44 डिग्री के पार पहुँच गया है जिस कारण दिन में बाजार सुने नजर आने लगे हैं जिन बाजारों में हर समय रोनक नजर आती थी अब उन बाजारों से रोनक गायब होती नजर आ रही साथी प्रचन गर्मी और गर्म हवाओ के चलते लोगों का घर से बाहर निकलना मुश्किल हो गया है ज्यादा जरूरी काम होने पर ही लोग अपने अपने घरों से बाहर निकल रही है वहीं भीशन गर्मी के कारण भी दुकानदार काफी परेशान नजर आने लगे है ज़्यादा है निए 6 बजे के बाद निकलता है जब तक बजार में फननाटा होता है इसम्जय निए अचा रहा थोड़ा बहुत गाग आता भी है यह है कि जगा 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 आपको पता है कि फढके पाड़ रखी है कर्स्पा निकलना बहुत मुश्कुल हो जाता है कि बंति हैं गर्मी का बहुत बोरा हाल है गर्मी ने तो इस्टेम चकर आ रहे हैं जो का देखा जाए तो छे बजे के बाद ही किस्ट में चलता है बजार पूरा सुनाटा पड़ा है बिल्कुल एक पैसे काम नहीं है यह है कि हम लोगे देनी देनी है गहां को यह नहीं हो यह चे बजे तक नहीं हमारे को बिला होगे बैठना पड़ा है कोई वो नहीं है देखे जो पारा है बहुत उपर जा रहा है चो आली से पंतालीस डिकी टेमपरेचर रहा है और सुबह लगबग 10-11 बजे से ही बजारों में सनाटा चाह जाता है और बजार का जो टाइमिंग है और लूग के चलते घरों से नहीं निकल रहा बहुत ज्यादा जूरूरत का समाल लेनी की लोग बाहर देखे जैसे जासे गर्मी बढ़ रही है और उस साब से बजार में कश्वर की जो है आवा गई नहीं हो रही है बजार में कारोबार की स्थिति वैसे भी डून थी वैसे फाइव गरीब था पिछले पांच आच छे दिनों से घर्मी बहुत बढ़ रही है लूग चल रही है पूरी इस वह से बजार में कश्वर नहीं आता है शाम को थोड़ी सी दुगांदारी का परवाब पढ़ता है दुगांदारों थोड़ी राज मिलती है अदर्वाइस ब व्यपार से परिशान है वंचीत है गोर्त लपी की प्रेज़ेंट गर्मी का असर अब लोगों के व्यपार पर भी पढ़ना शुरू हो गया है जिसको लेकर दुकांदार काफी परिशान नजर आए ऐसे में अब देखना यह होगा कि तापमान में कब तक ग्रावट देखन को मिलती है और इस भीशन गर्मी से कब तक राहत मिल पाती है पंजाब के स्वी टीवी के लिए अंबाला से केशन भाली की रिपोर्ट